OnePlus Nord CE 2। देखो जब OnePlus Nord शुरू हुआ था तो लोगों को इतना ज्यादा पसंद आई नहीं थी सीरीज, मतलब Nord 1 पसंद आता है लेकिन Nord CE इतना ज्यादा खास लग नहीं रहा था स्पेसिफिकेशन के मामले में। लेकिन सच बताऊं Nord CE 2 देखा जाए तो मेरे को थोड़ा सा ज्यादा पसंद आया कि लग रहा है कि शायद जिस OnePlus को हम जानते थे वो शायद वापस कभी नहीं आए, लेकिन ये एक नई OnePlus है जो शायद ज्यादातर लोगों तक पहुंचना चाहती है और चाहती है कि ज्यादातर जो लोग हैं उनका प्रोडक्ट यहाँ पे यूज करें, और यही सोच के साथ इन्होंने Nord CE 2 बनाया है। अब देखा तो OnePlus के स्टैंडर्ड के हिसाब से एक ठीक फोन लग रहा है मार्केट में, और 20 से 25 हजार की रेंज में एक ऐसा फोन है हाँ जिसे हम कुछ मायनों में यहाँ पर रिकमेंड वगैरह भी कर सकते हैं। हालांकि देखा तो इससे जब हायर सेगमेंट में जाते हैं तो डेफिनेटली Xiaomi 11 आए और जो Realme 9 Pro Plus है वो शायद इससे बेटर स्पेसिफिकेशन यहाँ प्रोवाइड कर देते हैं सिमिलर प्राइस रेंज में। तो खैर इसके बारे में बात करते हैं OnePlus Nord CE 2 के बारे में, क्या ये सच में अच्छा फोन है और ये लेना चाहिए तो आखिर किन लोगों को लेना चाहिए। ऑब्वियसली इसमें ओपिनियंस वगैरह के बारे में बात करने वाले हैं, तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद है तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहली चीज, सबसे इंपॉर्टेंट बात है कि OnePlus का ही जो फोन है Oppo Reno 7 का एक तरह से रीब्रांडेड वर्जन है विथ माइनर चेंजेस के साथ। सेम Oppo वाला ही फोन लिया उन्होंने और उसके अंदर कुछ चीजें चेंज कर दी। जिसके बात करते हैं उसमें Dimensity 900 देखने को मिलता है, 90 हर्ट्ज का FHD प्लस का रेजोल्यूशन वाला डिस्प्ले देखने को मिलता है और यहाँ पे एक AMOLED स्क्रीन देखने को मिलती है। अच्छी चीज है कि साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर नहीं है, यहाँ पे आपको अंडर डिस्प्ले फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिल रहा है। इसके साथ ही ये ऑक्सीजन OS 11 पे चलता है जो कि एंड्रॉइड 11 के ऊपर बेस्ड है। ये नया कलर OS वाली बिल्ड है, अभी भी एंड्रॉइड 12 के ऊपर ये लोग नहीं आ पाए, लेकिन बात यह कि अभी भी ये लोग क्लीन और ब्लोटवेयर फ्री एक्सपीरियंस यहाँ प्रोवाइड कर रहे हैं। ब्लोटवेयर के नाम पे स्पॉटिफाई और नेटफ्लिक्स देखने को मिलता है, वो भी अनइंस्टॉलेबल है। इसके अलावा अगर मतलब 25,000 के नीचे one of the cleanest experience चाहिए तो एक तो मोटोरोला में मिलता है और एक तो OnePlus में मिल रहा है। ये एक चीज है यहाँ पे। जबकि कलर OS खुद ओप्पो के फोन में भी कई बार कुछ ब्लोटवेयर्स आ जाते हैं, रियलमी के फोन में भी नोटिस की मैंने ये चीज। हालांकि सॉफ्टवेयर का एक्सपीरियंस अक्रॉस द बोर्ड यहाँ पे इन्होंने सेम रखा है और सिंपल सी बात वगैरह आते हैं। और हाँ जो ऑक्सीजन OS है बस उसके साथ बात है कि वो ब्लोटवेयर फ्री एक्सपीरियंस देता है। इसके साथ ही बात की जाए तो OnePlus वालों ने क्लेम किया कि पहला माइक्रो SD कार्ड वाला फोन है, बट ऐसी बात नहीं है। OnePlus X में माइक्रो SD कार्ड आपको पहले देखने को मिला था और ऐसे ही OnePlus X सबसे स्लिमेस्ट फोन था, लेकिन OnePlus वाले से स्लिमेस्ट फोन कर रहे हैं। OnePlus की लाइनअप में स्लिमेस्ट 5G फोन हो सकता है, लेकिन OnePlus X सबसे ज्यादा स्लिमेस्ट फोन था यहाँ पे उनका, शायद उनको ये बात नहीं पता। लेकिन हाँ स्लिमनेस वगैरह पे लोग काम कर रहे हैं तो वो एक अच्छी चीज है। और एक और अच्छी चीज जो पसंद है वो है 8 5G बैंड्स, N78 वगैरह है, तो शायद इंडिया में इसका 5G नेटवर्क कंपेटेबिलिटी बेटर होगी। और शायद OnePlus को ये बात समझ में आ कि इंडिया में मल्टीपल 5G बैंड्स चलते हैं। Nord C1 में 1 डाला था तो वो एक यहाँ पे एक इंप्रूवमेंट है। लेकिन एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे कि यहाँ पे अलर्ट स्लाइडर को हटा दिया। यार ये चीज मुझे समझ में नहीं आ रही कि अलर्ट स्लाइडर जो एक चीज थी ये OnePlus के फोन को यहाँ पे थोड़ा अलग बनाती थी, अब वो क्यों हटाया उसके बारे में नहीं पता।
इसके साथ ही कैमरास के बारे में बात करें तो 64 मेगापिक्सल का ओमनी विजन का यहाँ पे सेंसर डाला गया है। तो देखा जाए तो पुराने वाले जैसा ये देखते हैं कि इमेज प्रोसेसिंग वगैरह में क्या किया होगा, लेकिन जैसा पहले कंसेप्ट आ रहा था ना ठीक वही चीज को है, उससे बेटर चीज यहाँ पे कैमरा में रियलमी वालों ने करी रियलमी 9 प्रो प्लस में। हालांकि उसमें भी बात यह कि कैमरा जो है वो फोटोग्राफ लेते समय OIS का यूज करता है, वीडियो में EIS का यूज करता है। कि Realme 9 Pro Plus का कैमरा का सेटअप वैसे ही है जैसा आपको और महंगे OnePlus के फोन में देखने को मिलता है। इसके साथ ही यहाँ पे ऑडियो जैक दे रखा है। फाइनली ये बात है यार, OnePlus 60 में उन्होंने हटाया दिया था ऑडियो जैक, लेकिन अच्छा है कि Nord series के कुछ फोन में ऑडियो जैक आ रहा है, क्योंकि इन्हें मालूम है कि पच्चीस हजार से नीचे कैसा प्राइस पॉइंट पे यहाँ पे ऑडियो जैक हटा के वो लोग यहाँ पर रिस्क नहीं ले सकते हैं, क्योंकि ऑडियो जैक यहाँ पे काफी इंपॉर्टेंट प्रायोरिटी रहती है और अगर ऑडियो जैक हटा दिया ना उनके लिए फोन बेचना काफी मुश्किल हो जाएगा। इसके साथ ही फोर्टी फाइव एम एच की बैटरी और सिक्सटी फाइव वॉट की जो सुपर वुक चार्जिंग है वो है यहाँ पे। इसके साथ ही पीछे का पॉलीकार्बोनेट बैक है और साइड में भी प्लास्टिक की ही फ्रेम देखने को मिल रही है। कुल मिला के बात की है लगभग चौबीस हजार रुपए कीमत है, पंद्रह सौ रुपए का यहाँ पे ऑफ देखने को मिल रहा है, जिससे आपको लगभग साढ़े बाईस हजार रुपए की कीमत में देखने को मिल जाएगा सिक्स वन ट्वेंटी एट वाला मॉडल और एट वन ट्वेंटी एट आपको पच्चीस का देखने को मिल रहा है। तो कहने का मतलब यह है कि फाइनली क्या आपको या किसी भी इंसान को इस फोन को यहाँ पे लेना चाहिए कि नहीं लेना चाहिए, क्योंकि ऑन पेपर स्पेसिफिकेशन में कहूंगा कि एक डिसेंट स्पेक्स मिल रही है और प्राइस के हिसाब से एक्सेप्टेबल कह सकते हैं, मतलब इसे मैं किलर भी नहीं कह सकता, ना ही मैं कह सकता हूँ कि टोटली ओवर प्राइस्ड है। नॉर्मल बात ये सिमिलर प्राइस रेंज में अगर हम बात करें 25 तक की अगर हम बात करें, यहाँ पे 24-25 की रेंज में एक तो 11 आ जाता है Xiaomi का, वो काफ़ी सही फोन है, लेकिन जिन लोगों को MIUI पसंद नहीं आता वो लोग दूसरा UI use करना चाहते हैं, तो Realme का 9 Pro Plus है। अब Realme का 9 Pro Plus को दो तीन चीज़ों में आगे निकल जाता है, जिसकी बात करें ग्लास बिल्ड आ जाती है, आगे पीछे की OIS वाला कैमरा आ जाता है उसके अंदर। उसके अंदर बात करें तो आपको देखने को मिल जाता है Android 12 out of the box, लेकिन हाँ उसके अंदर 60 वॉट की चार्जिंग आती है। और लेकिन एक बात है कि Realme और Oxygen OS काफी ज्यादा सिमिलर है, लेकिन जो Oxygen OS होता है वो ब्लोटवेयर नहीं है, Realme UI में ब्लोटवेयर है, तो एक जगह निकल जाता है। हालांकि यार OnePlus वालों ने एक और छोटी सी कमी ये करी है कि Android 11 के साथ निकाला है और बोला है कि Android 12 और 13 का अपडेट आएगा। अगर 12 के साथ निकालते हो 13 और 14 का अपडेट देता है, यार ये चीज मुझे काफी ज्यादा पसंद आती है। लेकिन फिलहाल के तौर पे देखा तो जो फोन है ये काफी सारे उन लोगों के लिए जो लोग OnePlus का फोन लेना चाहते थे, क्योंकि OnePlus ने पिछले कुछ सालों में जब लिमिटेड फोन ये रिलीज करती थी तो उन्होंने अपनी एक पहचान बना ली, एक ऐसा परसेप्शन या क्रिएट कर दिया कि यहाँ पे OnePlus का फोन अच्छा होता, थोड़ा सा महंगा होता, थोड़ा सा प्रीमियम होता है, लेकिन आपको एक अच्छा फोन देखने को मिलता है। और यही सोच के साथ जो लोग चाहते थे कि यार हम भी OnePlus का फोन ले, लेकिन ये तीस पैंतीस हजार रुपए हम नहीं स्पेंड कर सकते, उन लोगों के लिए 25 से 20 की रेंज में एक फोन निकाला गया। मेरे हिसाब से एक स्मार्ट मूव है OnePlus के लिए, क्योंकि OnePlus एक बड़ी कंपनी के साथ साथ ये काम कर रही है कि अपने फोन की कीमतें भी ऐसी सेट करे कि उसमें भी प्राइस में घुसे और वहां पर अच्छे से अच्छे फोन बेचे। और एक तो रूमर ये भी चल रहा है कि Nord CE 2 का लाइट वर्जन भी आने वाला है, जो कि काफी हद तक आपका जो Realme 9 Pro है ना, Snapdragon 695 वाला भी फोन, वैसा का कुछ देखने को मिलेगा।
देखते हैं वो फोन वहाँ पे कब आता है, किस रेंज के अंदर आता है, लेकिन नॉर्ड एक थोड़ा सा स्मार्ट मूव लगा, तो देखते हैं ये बात कैसी रहती है। लेकिन हाँ, ये बार क्या है कि नॉर्ड सी इतना खास फोन नहीं लगा था, लेकिन नॉर्ड सी टू थोड़ा सा बेटर फोन लगा है ऑन पेपर। कुछ चीज़ें और बेटर हो सकती थी ऑब्वियसली, लेकिन फिर भी जिन लोगों को सिर्फ OnePlus का फोन चाहिए उन लोगों के लिए एक डिसेंट चॉइस यहाँ पे हो जाता है। बाद में आप लोग इस बारे में क्या ओपिनियन है, आप लोग को नॉर्ड सी ई टू कैसा लगा? क्योंकि इंटरेस्टिंग फोन तो है, एक कोर एडिशन तो उन्होंने यहाँ पे बनाया था ओरिजिनल नॉर्ड का सस्ता फोन, और ऐसे ही नॉर्ड 2 निकाला था तो उसका सस्ता वर्जन यहाँ पे एक तरह से उन्होंने क्रिएट कर दिया। ये चीज यहाँ पे चल रही है, लेकिन कुछ चीजें अगर ये लोग और बेटर कर देते, जैसे अलर्ट स्लाइडर या ग्लास बिल्ड या थोड़ी सी जो प्रीमियमनेस जो OnePlus की पहचान है, वो कुछ चीजें अगर आती तो बेटर होता। खास तौर पे लेटेस्ट एंड्रॉइड वर्जन और यहाँ पे अलर्ट स्लाइडर, ये एक चीज़ मेरे को लगती है कि अगर OnePlus कुछ अपनी स्टैंडर्ड चीज़ें कंटिन्यू करे तो लोग को चीज़ें पसंद आएंगी। खैर देखते हैं क्या रहता है, लेकिन मेरे को यहाँ पे फ़ोन ठीक ठाक लगा ऑफर वगैरह लगा के, तो सच में जिन लोगों को OnePlus का फ़ोन लेना और एक ब्लोटवेयर फ्री एक्सपीरियंस लेना चाहते हैं उन लोगों के लिए ठीक ठाक फ़ोन हो जाता है। हालांकि किसी को अगर बेटर फ़ोन्स चाहिए यहाँ पे इन टर्म्स ऑफ हार्डवेयर, तो यहाँ पे इलेवन आई Xiaomi का और जो Realme का नाइन प्रो प्लस है वो भी यहाँ पे काफ़ी अच्छे हो जाते हैं। तो ये एक कहानी यहाँ पे चल रही है। तो ये सब कहानी थी यहाँ पे OnePlus के बारे में। तो यहाँ पे देखा तो फोन मुझे यहाँ पर्सनली तो थोड़ा बहुत पसंद आया। तो देखते हैं, आप लोगों को बताइए आप लोगों को फोन कैसा लगा, क्या इस फोन को लोगे या नहीं लोगे, बात नीचे कमेंट बताना ना भूलो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल को यहाँ पे सब्सक्राइब कर देना। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन में। Good bye.